नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel शिक्षा जगत के चैनल राष्ट्रहित में चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे पूरी हिंदी का निचोड़ है, ये टोटल 35 प्रश्न है, 35 एमसीक्यूज हैं आपके, सब कुछ इसमें आपका कॉम्बिनेशन किया गया है और आने वाले परीक्षाओं के लिए बेस्ट प्रश्नों का सिलेक्शन किया गया है और इन 35 में से 20 प्रश्न कर दो, सिलेक्शन पक्का है। तो आइए शुरू करते हैं। सभी मित्रों का मेरा जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, पहला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है, सभी कंसेप्ट पर बात करेंगे और हम शिक्षक भर्ती की बात करते हैं। प्रश्न क्या है दोस्तों, पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर है। प्रश्न है, तोता डाली पर बैठा है, वाक्य में कारक है। तोता क्या है? डाली पर बैठा है और वाक्य में कारक पूछ लिया गया है, तो कौन सा कारक होगा? संप्रदान, करण, अधिकरण, कर्ता। कौन सा कारक हो जाएगा? सभी लोग कमेंट के माध्यम से बताएंगे। तोता डाली पर बैठा है, तोता किस पर बैठा है? डाली पर बैठा है, तो कौन सा कारक हो जाएगा? अधिकरण कारक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तोता डाली पर बैठा है, में और पर अगर आता है तो आपका कौन सा अधिकरण कारक होता है। सेकंड क्वेश्चन है, गीता हाथ से मारती है, में कौन सा कारक होगा? कर्ता, अपादान, अधिकरण, करण। गीता किससे? हाथ से मारती है। से के अर्थ में देखेंगे, से के अर्थ में क्या होगा? तो से के अर्थ में यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट आंसर सभी लोग आप कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो से के अर्थ में क्या हो जाएगा? यहाँ पर भी आपका करण कारक होगा। क्यों होगा? से के अर्थ में होता है अलग होने के अर्थ में। जब हो गीता हाथ से मारती है, गीता हाथ से मारती है, आपकी माता मारती है, हमारी माता बचपन में हाथ मारते थे, तो यहाँ पे हो सकता है माता हाथ से मारती है, तो मारती है तो ये क्या हो जाएगा? करण कारक हो जाएगा। अगर अलग होने के अर्थ में होता तो फिर आपका यहाँ पे अपादान हो, होता। अगला जो प्रश्न क्या है, कुदाली से खोदता है, इस वाक्य में प्रयुक्त कारक है। अब से वाले दो तीन आपको ला रहे हैं, इनमें पूरा क्लियर कर देंगे। अब से के यहाँ पे है, पहचान क्या है? से कुदाली से खोदता है। और खोदने के बाद क्या कुछ यहाँ पे अलग हो रहा है? क्या यहाँ पे कुछ अलग नहीं हो रहा, तो फिर भी यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? करण कारक ही होगा। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी आपका करण कारक होगा। और एक और से से ले रहे हैं, एक और से से संबंधित है, और यह क्या है? रवि पेड़ से गिर पड़ा। रवि क्या था? पहले पेड़ पे चढ़ा था। रवि क्या था? पहले एक पेड़ पर चढ़ा था।
पहले एक पेड़ पर चढ़ा था और उस पेड़ से क्या है, नीचे आके गिर गया। जब नीचे गिर गया क्या हो गया, पेड़ से अलग हो गया। तो यहाँ पर अलग होने के अर्थ में क्या हो जाएगा आपका, अपादान कारक हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सभी मित्रों का जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, देखते हैं कितने लोग एंड तक टिक पाते हैं। वीडियो अंत तक कौन देख पाता है, और जो देखता है भैया वही सीख के जाता है, और जो सीख के जाता है उसी का सपना साकार होता है। प्रश्न है, चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। सभी कंसेप्ट लिए गए हैं सभी प्रश्न। चिरायु शब्द में उपसर्ग कौन सा है? तो चिरायु में यू, आयु, ची। अब देखिए यू ना यू होगा ना आयु होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, ये शब्द है, ये पहले उपसर्ग हो गया और बाद में प्रत्यय लगता है, ये सभी लोग जानते हैं। तो पहले क्या है, प्रयुक्त उपसर्ग पूछा है, तो शब्द के पहले क्या लगेगा, तो आपका यू नहीं लग सकता ना आयु लग सकता। अब बचा चिर या ची, दो बचते हैं, तो चिरायु में प्रयुक्त उपसर्ग क्या हो जाएगा, तो सही आंसर आपका होगा चिर, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे क्या दिया गया है, निम्नलिखित शब्दों का सही संधि विच्छेद क्या होगा। संधि से भी सभी कंसेप्ट दोस्तों लिए गए हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है यह। अब किसका है, प्राप्तोदक। प्राप्तोदक का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो प्राप्तोदक क्या हो जाएगा, प्राप्तोदक ओ, ओ है और ये ओ क्या है, जब आपका संधि विच्छेद होगा तो उ में कन्वर्ट हो जाएगा, ओ है उ में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा, प्राप्तो धन उदक हो जाएगा, प्राप्तो धन उदक हो जाएगा। तो कौन से सही हो जाएगा, पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे क्या दोस्तों है कि पवित्र में प्रयुक्त संधि का नाम क्या होगा। पवित्र में प्रयुक्त संधि का नाम क्या होगा, गुण, वृद्धि, अयादि, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, संधि का ऑलरेडी मैंने ट्रिक का वीडियो बना रखा है, अगर आपने पहले नहीं देखे उस वीडियो को जरूर देखिए दोस्तों। पवित्र में प्रयुक्त संधि का नाम क्या होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, अयादि संधि हो जाएगा। पवित्र क्या हो जाएगा दोस्तों, अयादि संधि यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, स्क्रीन पर है। प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में तत्सम शब्द का चयन कीजिए। अब तत्सम शब्द यानी कि संस्कृत से डायरेक्टली लिए गए शब्द, यानी संस्कृत वाले शब्द, संस्कृत का शुद्ध रूप तत्सम कहलाते हैं, और जो तत्सम के रूपांतरित शब्द होते हैं वह आपके तद्भव शब्द कहलाते हैं।
तो यहाँ पर तत्सम शब्द का चयन करना है। खेत, कोट, अजीब, ये कौन से हैं आपके? ये आपके कैसे है? ये तत्सम शब्द नहीं है। खेत, खलिहान, ये शब्द आदमी नॉर्मल से बोल लेता है, तो ये संस्कृत के रूपांतरित आपके हिंदी में किए गए हैं, तो ये आपके क्या है? तद्भव शब्द आएगी, तत्सम शब्द नहीं होगी। लेकिन जो उद्गम शब्द है, ये आपका जो उद्गम शब्द है यहाँ पर आपका तत्सम शब्द कहलाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों क्या है? पाठशाला किस प्रकार का शब्द है? पाठशाला जो है आपका किस प्रकार का शब्द है? रूढ़ है, योग रूढ़ है, यौगिक है, या इनमें से कोई नहीं। तो पाठशाला, पाठ धनशाला, ये हो गया आपका पाठ धनशाला हो गया। अब पाठ धनशाला यानी कि पहले ये पहचान लेते हैं रूढ़। रूढ़ शब्द जिसका संधि विच्छेदन न हो, जिसका संधि विच्छेद न हो वह रूढ़ शब्द कहलाते हैं। जैसे आज, आज को क्या संधि विच्छेद कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। रूढ़ शब्द वे शब्द होते हैं जो सबसे छोटे एक दो वर्ण या एक दो अक्षर, ढाई अक्षर के शब्द होते हैं, ज़्यादातर ये रूढ़ शब्द कहलाते हैं। और बात आती है आपकी योग रूढ़ शब्द की, तो बहुव्रीहि समास के सभी, जैसे जलज हो गया, जलज हो गया, ये सभी क्या उनसे कहलाते हैं? ये आपके योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। यानी बहुव्रीहि समास के जितने भी आपके एग्जाम्पल हैं सभी आपके क्या है? योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। और यौगिक शब्द कौन कहलाते हैं? जिनका संधि विच्छेद होता है, जैसे पाठशाला, पाठशाला को हम संधि विच्छेद कर सकते हैं, पाठ धन शाला, इसका संधि विच्छेद कर सकते हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा? यह यौगिक शब्द कहलाएगा। तो आपका सही आंसर तीसरा हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, का वर्ण किसके योग से बना है? जो का वर्ण है किसके योग से बना है? तो का वर्ण आपका का और आ के योग से बना हुआ है। का वर्ण किसके योग से बना है? का और आ के योग से बना हुआ है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखेंगे, ऊष्म और संयुक्त किसके प्रकार है? ऊष्म और संयुक्त सभी लोग कमेंट के माध्यम से बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। पाँच सेकंड के लिए आपको दोस्तों वक्त है, समय है। ऊष्म और संयुक्त किसके प्रकार है? स्वर के, व्यंजन के, एक व दो दोनों के, या इनमें से कोई नहीं। तो ऊष्म और संयुक्त किसके प्रकार है? बहुत से बच्चे स्वर मानते हैं, बहुत से बच्चे व्यंजन है, बहुत से बच्चे दोनों मारेंगे, लेकिन जो सही क्या है, जो सही क्या है, सही यहाँ पे क्या होगा? व्यंजन होगा। ऊष्म और संयुक्त किसके प्रकार हैं आपके? यह व्यंजन के प्रकार हैं दोस्तों। किसके प्रकार हैं आपके? व्यंजन के प्रकार हैं। और आपके इससे रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं।
देखिए दोस्तों, स्वर की बात करें तो ग्यारह स्वर, व्यंजन तैंतीस है। टोटल अगर वर्णमाला की बात करें तो बावन आपके वर्णमाला है। तो ये सभी आपके इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछे जाते हैं। स्पर्श व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्पर्श व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं, पंद्रह, बीस, चौबीस, पच्चीस। अब स्पर्श व्यंजन की बात आती है, यानी कि का से लेके काखा गाघा अंगा तक हो गया, पा से लेके पापा बाबा माँ तक हो गया, ठीक है, का से लेके आपका अंगा तक हो गया, फिर आपका आता है चा, चा से लेके पांच वर्ण होते हैं सभी में, एक चरण में पांच पांच वर्ण आते हैं आपके। का हो गया, चा हो गया, का वर्ण, चा वर्ण से पांच चलती है, और फिर आपका का पा का चा हो गया, फिर आपका कौन सा आता है, काखा गंगा चाचा जैया टा, टाठा दादा आड़ा, फिर आता है ताथा दादा ना, फिर आता है पापा बाबा माँ। ये सभी पांच हैं, क्या है, स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। इसमें सभी पांच पांच हैं, ता में भी पांच है और पा में भी पांच है। अब इनको टोटल कर लेंगे, कितना आ गया, पाँच पचम पच्चीस होता है। तो टोटल आपके कितने वर्ण हो जाए, स्पर्श व्यंजन में आपके पच्चीस वर्ण हो जाते हैं। ये सभी लोग नोट कर लेंगे। अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, सभी मेरे प्यारे मित्र पहली बार आए विजिट कर लेंगे चैनल को, क्योंकि यहाँ पर आपके सिलेबस के आधार पर ही प्रश्न मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर इंपॉर्टेंट है आपका सिलेक्शन। दोस्तों आपका सिलेक्शन सबसे इंपॉर्टेंट है। जिस समास में दोनों पद अप्रधान होते हैं, ये सभी लोग नोट, जिस समास में दोनों पद अप्रधान होते हैं वहाँ पर कौन सा समास होता है, अप्रधान होते हैं। तो दोस्तों बहुव्रीहि में कोई भी पद जो है आपका प्रधान नहीं होता। बहुव्रीहि समास, इसमें कोई भी पद आपका प्रधान नहीं होता, यानी कि अप्रधान वाला समास है। दोनों पद आपके अप्रधान होते हैं, वह आपका बहुव्रीहि समास कहलाएगा। कौन सा हो जाएगा आपका यहाँ पर, बहुव्रीहि समास हो जाएगा। और आता है जिस पर आपका और दूसरा पद प्रधान हो वह आपका तत्पुरुष समास कहलाता है। दूसरा पद प्रधान है तत्पुरुष समास कहलाएगा। द्वंद्व समास दोनों पद प्रधान होना चाहिए। द्विगु समास पहला पद जो है संख्यावाचक प्रधान होना चाहिए। तो ये सभी इंपॉर्टेंट है और इनसे प्रश्न जरूर आते हैं। अगला प्रश्न है पुरोगामी का विलोम क्या होगा। पुरोगामी यानी कि पहले, पुरोगामी मतलब क्या होता है पहले, तो यहाँ पर इसका विलोम क्या होगा, बाद का होना चाहिए, बाद का होना चाहिए यहाँ पर। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, पश्चिगामी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पुरोगामी का विलोम होगा आपका पश्चिगामी हो जाएगा।
अगला प्रश्न ले रहे हैं स्क्रीन पर। प्रश्न यह है, अनुरुक्त का विलोम है। अनुरुक्त का विलोम क्या होगा? सभी लोग कमेंट करेंगे, विरक्त, निरक्त, आरक्त, आशक्त। तो अनुरक्त का विलोम क्या हो जाएगा? तो सही आंसर यहाँ पर क्या है दोस्तों? विरक्त हो जाएगा। जिन्होंने विरक्त आंसर लगाया है सही ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर है कि इनमें से कौन सा स्वर संधि का उदाहरण है? स्वर संधि का उदाहरण सभी लोग बताइए। स्वर संधि का उदाहरण बताइए। अब स्वर संधि में कितने भेद होते हैं? पांच भेद होते हैं। स्वर संधि में पांच प्रकार की होती है। स्वर संधि में पांच प्रकार की होती, उसमें कौन सा आएगा? तो स्वर संधि का उदाहरण पहला आपका पवन है। अगर यह आ जाए कि स्वर संधि का कौन सा है तो पवन में क्या हो जाएगा आपका? आयादि संधि आएगा। क्या हो जाएगा आपका? आयादि संधि आ जाएगा पवन में। और अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न है कि पवन का सही संधि विच्छेद क्या होगा? आयादि संधि तो होगा, लेकिन संधि विच्छेद अगर हम करें तो क्या होगा? सही पवन का संधि विच्छेद सही यहाँ पे क्या हो जाएगा? तो पोधन अन होगा। सही पवन का विच्छेद क्या हो जाएगा? पोधन अन होगा। और संधि कौन सी हो जाएगी आपकी? आयादि संधि हो जाएगी। अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है? अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? अनुनासिक व्यंजन, तो अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? वर के तृतीय अक्षर तो नहीं होंगे, वर का अब बचता है आपका इनमें से कोई नहीं, प्रथम हो सकता है कि अंतिम होता है। दो अनुनासिक व्यंजन कहलाते हैं, जैसे का हो गया, खा हो गया, गा हो गया, घा हो गया और ये अंगा। ये जो पांचवा वर्ण होता है, ये जो पांचवा वर्ण होता है वह आपका अनुनासिक व्यंजन कहलाता है। तो सही आंसर क्या होगा? वर्ग के पंचम अक्षर, पंचमा अक्षर यानी पंचम अक्षर, पांचवा अक्षर आपका अनुनासिक व्यंजन कहलाता है। सभी के पांचवा, सभी वर्ग के काखा गाघा अंगा आएगा, चाचा जाझा अइया आएगा, टाटा डाटा अड़ा आएगा, ये अंगा अइया अड़ा, ये सभी अनुनासिक व्यंजन कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? तो हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर ग्यारह स्वर हैं आपके, तैंतीस आपके व्यंजन हैं और टोटल वर्ण आपके हिंदी वर्णमाला में बावन वर्ण हैं। तो नोट कर लेंगे सभी लोग। अगला जो प्रश्न है, जो पहले कभी ना हुआ हो, जो कभी, जो पहले कभी ना हुआ हो, अद्भुत, जो पहले कभी ना हुआ हो। देखिए अनुपम तो हो नहीं सकता है, अद्भुत भी, अद्भुत भी नहीं होगा, ना ही अपूर्व होगा। तो सही आंसर क्या होगा? जो पहले ना हुआ हो उसे अभूतपूर्व बोला जा सकता है। तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों का सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न दोस्तों पूछा जा रहा है, विशेषण और विशेष के योग से कौन सा समास बनता है? विशेषण और विशेष के योग से कौन सा समास बनता है? बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। अगर आपका प्रथम पद, प्रथम पद आपका विशेष होता है यानी अव्ययीभाव समास होता है, तो विशेषण और विशेष के योग से कौन सा समास बनता है? तो यहाँ पर कर्मधारय समास बनेगा। अगर पहला पद प्रधान होता है तो आपका अव्ययीभाव समास बनता है, लेकिन अगर विशेषण और विशेष के योग से समास पूछ लिया जाए तो यहाँ पर कर्मधारय समास बनता है। और अगला प्रश्न क्या है? अशुद्ध है। अब इनमें हमें दोस्तों अशुद्ध पहचानना है, अशुद्ध छांटना है। देखिए अभी तो पाँच बजे हैं, ये नॉर्मल से बोल देते हैं। अशुद्ध देखिए, प्यास के मारे प्राण निकल गए, अभी तुम्हें बहुत सी बातें सीखनी है। अब यहाँ पे क्या दिया, बी ऑप्शन देखिएगा। बी ऑप्शन पे क्या दिया है कि यह मेरा ही हस्ताक्षर है, तो यहाँ पे अशुद्ध है। शुद्ध क्या होना चाहिए? शुद्ध यहाँ पे क्या होना चाहिए? सभी लोग कमेंट करेंगे। यह मेरे ही हस्ताक्षर है, यहाँ पे मेरे आना चाहिए। क्या आना चाहिए? यहाँ पर यह मेरे ही हस्ताक्षर है, यह शुद्ध होता। तो यहाँ पर आपका शुद्ध दिया हुआ है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन अशुद्ध हो जाएगा। अगला जो प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि द्वित्व का प्रयोग किस शब्द में नहीं हुआ है। द्वित्व की बात आती है। द्वित्व ऐसे शब्द कहलाते हैं जो डबल वर्ण के होते हैं, डबल वर्ण के होते हैं। जैसे जैसे बता दूं कच्चा, मैं कच्चा लिख रहा हूं, चा यहाँ पे क्या है, डबल वर्ण है। कल्ला, मैं यहाँ पे कल्ला लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या है, डबल वर्ण है। मैं यहाँ पे गल्ला लिख रहा हूँ, जब गल्ला लिख लेता हूँ यहाँ पे डबल वर्ण है। अन्नू, यहाँ पे ना डबल वर्ण हो जाएगी। यानी कि द्वित्व का प्रयोग या कि द्वित्व शब्द वह शब्द कहलाते हैं जो डबल में होते हैं। तो किसमें शब्द में नहीं हुआ है? देखिए सच्चा में हुआ है, डबल चा है, कुत्ता में हुआ है, डबल ता है, और आपके बग्गा में हुआ है, डबल गा है। लेकिन अगर बात करें वल्गा में तो यहाँ पर नहीं हुआ है। अकॉर्डिंग टू राइट ऑप्शन द्वित का प्रयोग किस शब्द नहीं हुआ है, तो साब में नहीं हुआ है, यानी वल्गा में आपका द्वित का प्रयोग नहीं हुआ है। अगला प्रश्न है, पाँच लीटर दूध दे दो वाक्य में विशेषण है। पाँच लीटर दूध दे दो, विशेषण यहाँ पे बताना है। पाँच लीटर दूध दे दो, विशेषण, दोस्तों मैं कई बार बता चुका हूं, विशेषण क्या होगा सही है। देखिए परिणामवाचक, परिणामवाचक होना चाहिए विशेषण में। तो यहाँ पे सही क्या है, परिणाम किस में आ रहा है भैया? देखिए तो निश्चित संख्यावाचक नहीं है, ना ही अनिश्चित होगा, दो होता है, अनिश्चित परिणामवाचक होगा या निश्चित परिणामवाचक होगा। विशेषण यानी कि परिणामवाचक। अब अनिश्चित परिणामवाचक है कि निश्चित परिणामवाचक है? पाँच लीटर दूध दो, यानी कि हमें पाँच लीटर ही चाहिए नाप कर। दूध को कैसे नापा जाता है लीटर में, तो पाँच लीटर ही हमें चाहिए, पाँच लीटर ही हमें चाहिए, यानी कि क्या है, निश्चित परिणामवाचक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, निश्चित परिणामवाचक है कि हमें केवल पाँच ही लीटर दूध चाहिए। उबटन शब्द का तत्सम रूप क्या होता है? उबटन सभी लोग जानते हैं, शादी त्योहारों में बहुत सारा होता है दोस्तों, आपके घर में, हमारे घर में, सभी में। उपटन शब्द का यहाँ पे तत्सम रूप क्या है, इसका उपयोग बहुत होता है। तो उपटन शब्द का तत्सम रूप यहाँ पे क्या हो जाएगा, सभी लोग एक बार दिल से कमेंट करेंगे सभी लोग, तो आपका फोर्थ ऑप्शन, दाया ऑप्शन सही होगा, उद्वर्तन हो जाएगा। तत्सम रूप पूछा है, उपटन आपका तद्भव है और जो उद्वर्तन आपका संस्कृत का सीधा लिया गया प्रश्न उद्वर्तन है और यही आपका तत्सम रूप होगा। अगला प्रश्न है, मछली का पर्यायवाची बताना है। मछली का पर्यायवाची जलज, पंकज, ये सभी कमल के पर्यायवाची, ये सभी कमल के पर्यायवाची हैं और मेष तो है नहीं, तो क्या हो जाएगा, जलचर। मछली का पर्यायवाची क्या हो जाएगा, तो जलचर हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है, धन का विशेषण होगा। धन का विशेषण क्या होगा दोस्तों? धन का विशेषण पूछा गया है तो विशेषण हो जाएगा धनी। धन का विशेषण क्या हो जाएगा, धनी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फटाफट यहाँ पे बतानेंगे, पैंतीस प्रश्न कंप्लीट करेंगे और सभी कंसेप्ट से लिए गए प्रश्न हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों। सीता अत्यंत सुंदर है में अत्यंत क्या होगा, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ध्यान देना है क्या है, संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताए वह आपका विशेषण होता है। जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताए वह आपका विशेषण होता है। यहाँ पे विशेषण क्या है, सुंदर है। सीता क्या है, अत्यंत सुंदर है, किसी का भी नाम ले सकते हैं, अत्यंत सुंदर है। अगर यहाँ पे होता सीता सुंदर है, सीता सुंदर है में विशेषण सुंदर होगा, लेकिन यहाँ पे क्या है, विशेषण का भी विशेष पूछ लिया गया है, तो विशेषण का विशेष क्या होता है आपका, अत्यंत सुंदर है। तो विशेषण का भी विशेषण पूछ लिया जाए तो प्रविशेषण कहलाता है। जब विशेषण का विशेषण पूछा जाए, सुंदर तो है लेकिन अत्यंत सुंदर है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रविशेषण हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है, टेलीफोन शब्द किस भाषा का है? टेलीफोन शब्द दोस्तों रिक्शा एक यह पूछा जाता है आपका, तो रिक्शा जो है किस भाषा का? यह आपका जापानी भाषा का है। कौन सा है आपका? रिक्शा जो शब्द है जापानी भाषा का है। और यहाँ पे टेलीफोन जो पूछा जा रहा है तो यह हो जाएगा यूनानी भाषा। टेलीफोन यूनानी भाषा का शब्द है। और अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि अभिषेक बाजार जा रहा है, इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? खरीदारी, अभिषेक, घूमना, बाजार। इस शब्द में क्या है पूछा जा रहा है? अभिषेक क्या है, कौन सा वाक्य है, उद्देश्य क्या है, उद्देश्य बताना है। जो बाजार जा रहा हो, जो बाजार जा रहा हो वही उद्देश्य है। विजय बाजार जा रहा है, जायसवाल सर बाजार जा रहे हैं, जेठ साथिया बाजार जा रहे हैं। कमेंट आता है बहुत फीडबैक इनका, जे साथिया, जेठ साथिया लिखा है, सॉरी इनका आईडी है। और आप नाम से तो है नहीं तो नाम भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं नाम भी ले सकता हूँ। और भी बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स हैं, सोनी जी हैं, शुक्ला जी हैं, सभी मेरे फ्रेंड्स हैं, कुशवाहा जी भी हैं। तो अभिषेक बाजार जा रहे हैं, कुशवाहा जी बाजार जा रहे हैं, यानी जिस वाक्य का नाम आए, जिसका नाम आए वही आपका उद्देश्य है। तो अभिषेक बाजार जा रहा है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? हिंदी जो है किस भाषा परिवार की भाषा है दोस्तों? तो हिंदी भारत क्या है? हिंदी भारत की राज्य भाषा है। और यह तीन सौ तिरालीस से अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से इक्यावन तक का इसका किया गया है। तो हिंदी किस भाषा का परिवार है दोस्तों? तो किस भाषा का परिवार है? यह भारोपीय परिवार है। क्या है? भारोपीय परिवार है। हिंदी भाषा का जन्म हुआ है, किससे जन्म हुआ है? पाली प्राकृत से, वैदिक संस्कृत से, लौकिक संस्कृत से या अपभ्रंश से? तो हिंदी भाषा का जो जन्म हुआ है दोस्तों वह आपके अपभ्रंश से हुआ है। सभी लोग नोट कर लेंगे। और टेलीग्राम में जरूर ज्वाइन करें दोस्तों, सर्च करें Jaiswal Coaching Center, सभी सब्जेक्ट के नोट्स पीडीएफ फाइल आपको मिलती रहेंगे दोस्तों, क्लासेस भी मिलती रहेगी। सभी मित्रों का मेरा जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों इस परिवार का हिस्सा बनना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर शिक्षा जगत की बात करते हैं और आपके बिना हम कुछ नहीं हैं, आपके बिना यहाँ पर कुछ नहीं है दोस्तों। यह चैनल नहीं है, यह यूट्यूब नहीं है, तो आप ही सब कुछ हैं। तो इस परिवार का हिस्सा जरूर बने और सब्सक्राइब जरूर करें। शुद्ध वर्तनी का चयन करना, शुद्ध वर्तनी कौन सा है? कृपा, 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 कौन सा? शुद्ध रपा, कृपा करें। आपने एप्लीकेशन बचपन में लिखा होगा, कृपा करें, कृपा करें, क्या लिखते हैं? कृपा करें, कृपा करें। तो सही क्या होगा? सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, कृपा शुद्ध वर्तनी, कृपा बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जलज शब्द है, जलज शब्द है, ये जलज शब्द कैसा है दोस्तों, कैसा शब्द है सभी लोग कमेंट करें। रूढ़, यौगिक, योरूढ़, देशज। देशज शब्द जैसे हम घर में बोलते हैं खटिया, वटिया, ये सारी लोटिया, लोटा, ये सभी क्या है, देशज शब्द कहलाते हैं जो हम घर में उपयोग कर रहे हैं। लेकिन रूढ़ शब्द वही शब्द कहलाते हैं जिसका संधि विच्छेद नहीं होता है, जैसे आपका आज हो गया। जो छोटे शब्द होते हैं, एक वर्ण, एक अक्षर, दो अक्षर या ढाई अक्षर के जो ज़्यादा से ज़्यादा शब्द होते हैं वे रूढ़ शब्द कहलाते हैं। और यौगिक शब्द की अगर बात आती है तो यौगिक में संधि विच्छेद जिनका हो जाए वह आपके <clears throat> यौगिक शब्द हैं। और योग रूढ़, योग रूढ़ में बहुव्रीहि समास के सभी आपके उदाहरण, सभी एग्जाम्पल बहुव्रीहि समास के कहलाते हैं योग रूढ़ शब्द। तो जलज आपका बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, तो कौन सा हो जाएगा यहाँ पर, योग रूढ़ सही हो जाएगा। <clears throat> दोस्तों अगला प्रश्न यहाँ पे लेखें, प्रश्न है कि बेइंसाफी में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है। सभी कंसेप्ट लिया गया है, उपसर्ग लिया गया है, विशेषण विशेष लिया गया है, प्रत्यय लिया गया है, संधि, समास, सभी कंसेप्ट लिए गए हैं दोस्तों। व्याकरण से संबंधित जो भी आपके एग्जाम में आना है सभी कंसेप्ट लिया गया है। और बेइंसाफी में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है, इन, बे, बेन, बिन। इन क्या होगा भैया, बेइंसाफी में उपसर्ग ये शब्द है, यहाँ पे उपसर्ग होता है, यहाँ पे प्रत्यय होता है। तो यहाँ पे क्या है, बे, बे यहाँ पे क्या होना चाहिए, उपसर्ग होना चाहिए। तो यहाँ पे बे आप क्या हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा। और सभी इस परिवार का हिस्सा बने, सभी इस राष्ट्रहित में शिक्षागत के चैनल से जरूर जोड़ें और सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लेंगे दोस्तों। और जितने भी भाई बहन सभी गृहिणी बेहतरीन तैयारी करें, वो दिन दूर नहीं है जहाँ पर एक सरकारी सीट आपको मिलेगी। आपके मेहनत के, आपका परिवार के लिए, आप अपने लिए मेहनत करते रहें, आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा दोस्तों। और मैं आपके साथ जायसवाल सर प्रत्येक क्लास आपके लिए लाऊंगा, आपके सिलेबस पर लाऊंगा, आपके सिलेक्शन के लिए लाऊंगा, क्योंकि यह चैनल राष्ट्रहित में चैनल है। दोस्तों सभी मित्रों का मेरा जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद दोस्तों।